Hey guys welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप? आई होप अच्छे होंगे। video की शुरुआत इस खूबसूरत से rose flower plant से। देखिए मेरे रोज़ के प्लांट पे कितनी हैवी फ्लावरिंग हुई है। बहुत सारे बर्ड भी हैं। इस समय के फूल के जो कलर होते हैं बहुत ही खूबसूरत होते हैं। साइज़ भी बहुत ही अच्छा खासा बड़ा होता है। ये देखिए। तो आज है अर्ली मॉर्निंग। अभी मैं जब वीडियो शूट कर रही हूँ तो और यहाँ पे भी देखिए ऊपर ऊपर बहुत ही बड़े बड़े साइज़ के फूल खिले हुए हैं। कलियाँ तो बहुत ही ज़्यादा हैं। और यहाँ पे एक देखिए मेच्योर सीट लगा हुआ है और उसके बगल में एक खूबसूरत सा गुलाब जो कि खिल रहा है। तो हर बीज पे, हर फूल के बाद बीज लगे ज़रूरी भी नहीं। देखिए ये सूख गया है। और यहाँ पे देखिए, ये देखिए कितना बड़ा है ये। इसको मैं तोड़ लेती हूँ। काफ़ी स्ट्रांग है, टूट भी नहीं रहा है, बाद में तोड़ूँगी। तो गाइस अभी मैं चलती हूँ टेरेस से दिखाती हूँ अपने सारे फूल को। तो गाइस हमारे यहाँ अब अच्छी खासी सुबह धूप होती है, लेकिन इसके साथ गलन बहुत ही ज़्यादा रहती है। तो जब धूप होने लगी तो हमने यहाँ पे जो हमारे अडेनियम की कटिंग थी उसको यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है ताकि इन्हें धूप लगे थोड़ा टाइम। और मैंने एक महीने हुआ होगा इसको मैंने बड़े पॉट में, इस वाले पॉट में शिफ्ट किया है। तो थोड़ा आगे चल के जब इनमें ग्रोथ दिख जाएगी हल्की सी तो इसको मैं कट कर दूँगी ताकि इसकी ब्रांच डिवाइड हो इसकी वाली। और ये दोनों तो काफ़ी छोटे हैं छोटे हैं तो इनको ऐसे ही छोड़ दूँगी। और ये वाला गमला मैंने तैयार करके रखा है कटिंग लगाने के लिए। अब स्प्रिंग सीज़न में हम लोग आ रहे हैं तो कटिंग लगाएँगे। और देखिए ये है गुलाब का sheet pot, इसको मैं नीचे से तोड़ के लेकर आई हूँ अभी। और अब देखिए हम लोगों के यहाँ टेरेस गार्डन का काम थोड़ा सा बढ़ जाएगा। यहाँ पे है एमरेलिस लिली, तो इसके पत्ते देखिए ऐसे वैसे कैसे भी गिर रहे हैं, तो इनको भी रिमूव कर दूँगी और ऊपर से दूँगी फर्टिलाइज़र ताकि इनमें अच्छे से फ्लावरिंग हो आगे चल के। काफ़ी गुच्छा हुआ है ये, इसके भी दो तीन गमले हैं मेरे पास। और यहाँ पे है मेरा लकी बैम्बू, तो ये देखिए, इसको भी धूप में रखा मैंने, यहाँ पे कुछ घास है, इसमें उगी हुई है मॉस। आप देख ही सकते हो कि इसमें धूप नहीं लग रही थी, इसलिए इसमें मॉस ग्रो हो गई। तो अभी मैंने इसको धूप में रखा है, कल शाम को ही रखा। और बहुत सारा काम करना बाकी है। अब तो अडेनियम की प्रूनिंग वगैरह भी अब करना स्टार्ट कर दूँगी धीरे धीरे ताकि वो अच्छे से हो। और गमले की मिट्टी थोड़ा थोड़ा खाली करके उनमें दूँगी फर्टिलाइज़र, ताकि विंटर में समर में हम जब पानी दें तो वो कुछ टाइम तक वो टिका रहे। Bye, have you nice day.